नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिग्गज एक्ट्रेस हेमा मालिनी ने हाल ही में सनी देओल, बॉबी देओल और अपने परिवार के बीच रिश्तों को लेकर बात की है। उन्होंने बताया कि सनी और बॉबी अक्सर अपनी बहन अहाना और ईशा देओल से मिलने आते हैं। एक्ट्रेस ने कहा कि उनका परिवार हमेशा से एक दूसरे के साथ खड़ा रहा है। हेमा ने कहा कि लोगों को यह गलतफहमी है कि उनका परिवार अलग हो गया है, लेकिन यह सच नहीं है। दरअसल एक इंटरव्यू में हेमा मालिनी से ईशा और अहाना के साथ सनी और बॉबी की हालिया मुलाकात को लेकर सवाल किया गया। भाई बहन का ये रीयूनियन तब चर्चा में आया जब ईशा ने सनी देओल की फिल्म गदर 2 की स्पेशल स्क्रीनिंग होस्ट की थी। इस बारे में बात करते हुए हेमा ने कहा, मैं बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ। हालांकि मुझे नहीं लगता कि ये कुछ नया है, क्योंकि ये मेरे लिए बहुत कॉमन सी बात है। इससे पहले भी वो सनी देओल और बॉबी घर आते रहते हैं। हाँ, बस बात इतनी है कि हम इसे लेकर कुछ भी पोस्ट नहीं करते। हम उन लोगों में से नहीं है जो हर चीज़ की तस्वीरें लेकर उन्हें इंस्टाग्राम पर पोस्ट कर देते हो। हमारी फैमिली वैसी नहीं है। हेमा ने आगे कहा, हम सभी हमेशा से एक साथ हैं। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो हम हमेशा एक दूसरे के साथ खड़े होते हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।